आप थोड़ा पीछे हटो। आप थोड़ा पीछे हटो। अगर इसको आपने अरबी में कहना है किसी को तो आप बोलेंगे अंत वखर शुवई वरा या अंत वखर शुवई वरा, ठीक है। यानी आप थोड़ा पीछे हटो या हटिए, ठीक है ना। अगर किसी से आप कोई सामना खड़ा है, अगर आप उसको कहना चाहते हैं कि भाई आप थोड़ा सा पीछे हट जाइए या थोड़ा सा पीछे हटो, ठीक है ना, तो आप कहेंगे अंत वखर शुवई वरा, या ना, यानी या आप कहेंगे दूसरा इसको कह सकते हैं अंत की जगह अंत लगाएंगे, ठीक है, अंत की जगह अंत लगा दो तो इसको कहेंगे अंत वखर शुवई वरा, यानी आप थोड़ा सा थोड़ा पीछे हटो, सही है। ये सामान उठाओ। अगर आपकी मैडम कहती है, ठीक है, हाजा अगरात सील, ठीक है ना, हाजा अगरात सील, ये सामान उठाओ, मतलब ये आ, जैसे कि मैंने कहा हाजा, ठीक है, अक्सर ये ज़ुआत को दाल बोलते हैं अरबी लोग, ठीक है ना। मैंने लिखा है यहाँ पे हाजा, ठीक है, ये लेकिन हाजा असल में जो है ज़ाद आता है, ठीक है ना, ज़ा हाजा ज़ा, ठीक है, लेकिन ये अरबी लोग ज़्यादा ज़ा को दाल दाल की तरह बोलते हैं, ठीक है ना, जैसे हादा सील अगरात, जैसे ही हादा अगरात सील, ठीक है ना, इस तरह से बोलेंगे। या बोलते हैं कुछ लोग बोलते हैं हाजा अगरात सील, ये सामान उठाओ, ठीक है ना। अक्सर ज़्यादातर हाजा ज़ुआद ज़ाल आता है या कि दाल आता है, ठीक है, ये लोग दाल से बोलते हैं। हाजा अगरात सील, ये सामान उठाओ, इस तरह से वो बोलेगी, ठीक है ना। हिंदी या उर्दू में ये सामान उठाओ, अरबी में इसको बोलेंगे हाजा अगरात सील। मुझे नहीं पता। अगर आपको इसको बोलना है, अगर मान के चलो कोई फॉर एग्ज़ाम्पल कोई कहता है आपको कोई उस चीज़ का पता है, ठीक है, या उस चीज़ को मालूम है, ठीक है ना, इस तरह से बोलते हैं ना, यानी कि मुझे आप कह सकते हैं कि भाई मुझे नहीं पता, ठीक है, मुझे नहीं पता, तो आपने इसको बोलना है अना मा अरफ़त, अना मा अरफ़त, मुझे नहीं पता, ठीक है, अना मा अरफ़त, मुझे नहीं पता। आप खाली इतना कह देंगे, कभी आप अगर पता होगा तो आप कह देंगे अना अरफ़त, ठीक है, ठीक। इसमें अगले आगे उसमें मैं बताऊंगा मुझे नहीं पता, अना मा अरफ़त, ठीक। मैं नहीं समझा, मैं नहीं समझा, अगर इसको आप अरबी में बोलेंगे तो इस इसको बोलेंगे अना माफ़ी फ़हम, ठीक है, अना माफ़ी फ़हम, मैं नहीं समझा, ठीक, अना माफ़ी फ़हम। अगर कोई कहता है कि भाई मैं आप समझे या समझना, समझ, समझना होता है फ़हम, ठीक है, अना मतलब मैं, माफ़ी मतलब नहीं, मैं नहीं समझा, अना माफ़ी फ़हम।
ये लड़का मेरा है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको किसी से कहना है ये लड़का मेरा है, ठीक है ना, तो आप इसको कहेंगे हाज़ा वलद हगी। हाज़ा वलद हगी यानी ये लड़का मेरा है। हग्गी का मतलब होता है मेरा, ठीक है ना, हग्गी मेरा, यानी ये मतलब हाज़ा वलद माने वलद को कहते हैं लड़का, लड़का मतलब वलद, ठीक है। वलद हग्गी ये लड़का मेरा है, हाज़ा वलद हग्गी, ठीक है। मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है, मैं गलत नहीं हूँ। अगर इसको बोलना है आपको तो इसको बोलेंगे अरबी में अना माफ़ी ख़ता। अना माफ़ी ख़ता यानी मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है। ख़ता की जगह कुछ लोग गलत भी लगाते हैं अक्सर, ये भी हमने मैंने सुना है अरबी अरबी लोग कहते हैं गलत को गलत भी गलत भी कहते हैं, ठीक है ना। अगर गलत को गलत भी कह सकते हैं तो आप वो समझ जाएंगे हाँ भैया गलत है, लेकिन गलत का अरबी में बोलते हैं ख़ता, अरबी में कहते हैं ख़ता, ठीक है। अना माफ़ी ख़ता यानी मैं गलत नहीं हूँ। अगर कोई फॉर एग्ज़ाम्पल आप कोई लड़ाई हो गई या कुछ बात हो गई, आप कहना चाहते हैं कि भाई मैं गलत नहीं हूँ, तो इसको बोलेंगे अना माफ़ी ख़ता, ठीक है। अना माफ़ी ख़ता, मैं गलत नहीं हूँ। मैं सही हूँ, ठीक है। पहले कहा था मैं गलत नहीं हूँ, तो आप उसको अगला सेंटेंस कह सकते हैं कि भाई मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, तो इसको बोलेंगे अना सही। अना सही, मैं गलत नहीं था या गलत नहीं हूँ, तो अब मैं सही हूँ, ठीक है, मैं सही हूँ, तो आप इसको कहेंगे अना सही। सही को अरबी में सही बोलते हैं, ठीक है, सही को सही अक्सर सही बोलते हैं, अना सही, मैं सही हूँ, ठीक है। मेरा एक सवाल है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने किसी से कहना है कि भाई मेरा एक सवाल है, ठीक है, तो इसको बोलेंगे अंदी वाहिद सुआल। अंदी वाहिद सुआल, मेरा एक सवाल है, ठीक है। सुआल बोलते हैं सवाल करने के लिए, अरबी में सवाल को सुआल बोलते हैं, ठीक है ना। अंदी सुआल, या कह सकते हैं आप खाली अंदी सुआल, यानी मेरा सवाल है या मेरा एक यानी मेरा एक सवाल है आपसे, ठीक है। इस तरह से भी आप कह सकते हैं मेरा एक सवाल है, तो आपने कहना है अंदी वाहिद सुआल, ठीक है। वाहिद सुआल, सवाल को बोलते हैं, सवाल को बोलते हैं सुआल, ठीक है। अंदी वाहिद सुआल, मेरा एक सवाल है।
आप बेवकूफ़ हो, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका कफ़ील आपसे कहता है या आपकी मैडम कहती है, ठीक है ना, कि अंत गबी, अंत गबी यानी आप बेवकूफ़ हो, इसका मतलब ये है। या आपको, या आप किसी से कहना चाहते हैं या आप किसी को कहना चाहते हैं सामने वाले को, ठीक है ना, आप बेवकूफ़ हो, तो उसको कहेंगे अंत गबी, अंत गबी, ठीक है, या अंत गबी, आप बेवकूफ़ हो, सही है ना। इसका मतलब ये है अंत या अंता, ठीक है, गबी मतलब बेवकूफ़। आप सीधा जाओ, आप सीधा जाओ। अब फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी मैडम है, ठीक है, आप ड्राइव कर रहे हैं गाड़ी की, ठीक है, वो बोलती है कि भाई सीधा जाना है, ठीक है ना, सीधा जाओ, या वो कह रही है अंत रोह सीधा, ठीक है, इसका मतलब ये है आप सीधा जाओ, या खाली वो कहेगी सीधा जाओ, रोह सीधा, ठीक है, रोह सीधा, सीधा जाओ। अगर कहती है आप अंत रोह सीधा, तो कहेगी इसका मतलब हो गया अंत रोह सीधा या अंत रोह सीधा, ठीक है। यार आपने किसी से कहना है आप सीधा जाओ, या फॉर एग्जांपल कोई आपसे रोड मालूम करता है या रोड पूछता है कि वही बोलते हैं ये रोड किधर जाएगी, तो आप उसको बोलते हैं, आप कह सकते हैं आप सीधा जाओ, ठीक है ना। अगर वो रोड अगर सीधा जाने की तरफ है इशारा उसका कि भाई मैं आप सीधा जाऊँ या इधर जाऊँ या उधर जाऊँ, तो आप कह सकते हैं उससे कि भाई आप सीधा जाओ, तो उसको बोलेंगे अंत रोह सीधा, अंत रोह सीधा, आप सीधा जाओ। मुझे गरम खाना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको अगर कोई खाना आपको ठंडा दे दिया है या आप होटल में गए हैं, खाना ठंडा है, या फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, या मुझे खाना गर्म चाहिए, तो उसको बोलेंगे अरीद ताम हार, अरीद ताम हार, मुझे गर्म खाना चाहिए। या आप इस तरह से भी कह सकते हैं अरीद, ठीक है, अरीद अकिल हार, ठीक है, अरीद अकिल हार यानी मुझे गर्म खाना चाहिए। अरीद मतलब हो गया मुझे चाहिए। जहाँ पे अगर आपने कहा कि मुझे चाहिए तो वहाँ पे अरीद लगता है, ठीक है। अरीद ताम हार, ताम मतलब होता है खाना, हार मतलब गर्म, ठीक है। अगर इसी को अगर आप कहना है अरीद अकिल हार, अकिल भी खाना को कहते हैं, ठीक है। अकिल मतलब खाना, मैं हाँ भाई मैं खाना खा रहा हूँ या मैं खाना बना रहा हूँ, और ये सब होता है अकिल, ठीक है। आप या इस तरह से कह सकते हैं, या फॉर या खाली आप इतना कह देंगे अरीद ताम हार, मुझे गर्म खाना चाहिए, ठीक है। आप इतना कह देंगे, काम ख़त्म है।
आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखें कि हाँ भाई ठीक है, अच्छी लग रही है। अगर नहीं अच्छी लग रही तो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखें कि हमें हम वीडियो अच्छी नहीं लग रही। तो आज की वीडियो में बस इतने ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई वीडियो डाल तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब किया करें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।